हेलो स्टूडन गुड मॉर्निंग आज मैं क्लास थर्ड सब्जेक में चेप्टन नमबर थर्ड गीव एंटेक जो हमने यहां से लेके इस पेज यह पेज सक हमने कम्प्लिट किया था आज मैं नेक्स पेज से स्टार्ट कर रहे हूं तो पेज नमबर इसका है 32 तो यहां से में स्टार्ट कर रहे हूं एक्जंपल यहां पर दिया गया है 47 is equal to 37 प्लस 10 यानिकी 37 प्लस 10 इसका आंसर क्या होता है 47 देखो यहां पर यह एंठ है उसने क्या आंसर हो is there a shortcut to do this तो इसका shortcut हमें करना है तो देखो इसका आंसर क्या आता है 37 7 प्लस 9 37 प्लस 9 क्या आएगा तो कि 9 प्लस 7 तो कि 16 होगा 16 का हम 6 यहां पे लिखेंगे और 1 केरियोन हो जाएगा 3 प्लस 1 4 तो इसका अंसर क्या आएगा 46 फिर है मैनस है देखो यहां पे मैनस की साइन है 65 मैनस 30 तो कि 5 में से 0 मैनस काट करेंगे तो 5 रहेगा फिर 6 में से 3 काट करेंगे तो 3 बचेगा तो उसका अंसर आगा है 35 विल एट बी इसीर टू गो टू 46 प्लस 21 तो इसको इसीर हमें बनाना है तो पेले 46 देखो यहां पे 46 हो रहे है यहां पे 21 तो 21 में उसके इसी बनाने के लिए उसने पेले 20 लिया है और 1 उसको बाद में लेंगे यानिके 46 प्लस 20 तो इसका अंसर है किया 56 और हमको यहां पे 21 था तो 1 हमें बाद में प्लस करना है तो वो प्लस हम करेंगे तो क्या होगा 67 देखो यहां पे अंसर क्या आता है 6 प्लस 1 तोकि 7 4 प्लस 2 तोकि 6 तो आगे यान आंसर तो यह easier और इस तरह दो टाइप के यह भी example हम कर सकते हैं पिर यहाँ पर देखो 87 माइनस 30 तो 7 में से 0 कट होगा तो कितना आएगा तो कि आंसर आग जाएगा 7 फिर 8 में से 3 कट होगा तो आंसर आएगा 5 यानि कि आंसर इसका है 57 नीचे देखो यहाँ पर हमें यहाँ पर उसका आंसर दिया गया होगा है और question भी दिया गया लेकिन यह हमें डूनना है यानि कि इसको हमें डूनना है सब जगा दिखो यहाँ यहाँ जब में आंसर हमें दिया गया है और हमें उसको जो वो डूनना है तो केसे करेंगे तो कि यहाँ पर 66 है माइनस तो इसका आंसर क्या आएगा तो कि हमें नहीं पता है उसको आंसर दिया गया है कि 11 तो हम 66 में से 11 बात करेंगे 66-11 bullish एलेवन सिक्स में से वन बात होगा तो कॉट का 5 बचेगा 56 में से वन तो के 5 तो इसका आंसर यहाँ पर क्या आएगा 55 देखो हम अभ इसका आंसर मिलाते क्या यह आंसर सही आता है तो 56 में से 5 कट होगा तो 1 66 में से 5 कट होगा तो बनाएगा तो यह आंसर हमारा कट है जो देखो यहां पर मैंने जो हमें दिया है उसमें से जो बड़ी रकम है उसमें से हमने छोटे डिजिट वाली रकम कट किया माइनस किया तो इसका आंसर हमें यह मिल गया है वैसे हम इसमें भी ऐसे करेंगे देखो यहां पर है 45 और उ पर लिखूंगी फिर नीचे में 45 यहां पर प्लस की साइन है लेकिन मुझे में कट करूँगी तो यहां पर यहां पर आनसर आता है कि 9 में से 5 कट होगा तो 4 बचेगा फिर 9 में से 4 बड़ कट होगा तो 5 तो 54 तो इसका अंसर 54 आएगा और हम उसको चेक भी करेंगे कि क्या यह answer हमारा सही है कि नहीं तो देखो 5 प्लस 4 9 4 प्लस 5 9 तो यस तो यह हमारा answer सही है next है 26 यहाँ पेले question mark है बात में 26 है is equal to 75 तो बड़ा number कौन सा है तो कि यह बड़ा number हम उपर लिखेंगे उसके हम माइनेस में करेंगे तो हमारा answer मिलेगा तो कि 26 5 मेंसे 6 कट होगा तो कि नहीं होगा तो हम यहाँ पे उसको 10 बनाएंगे तो कि 15 मेंसे 6 तो कि 9 यहाँ पे 7 है तो 6 हो जाएगा तो 6 मेंसे 2 यानि कि 49 तो मैं यहाँ पे 49 लिखते है और उसका answer हम मिलाएंगे क्या 75 आता है तो कि 6 & 9 15 1 carry 1 3 1 2 1 plus 2 3 3 plus 4 7 तो कि यह answer हमारा सही है नेक्स्ट है देखो यहाँ पे माइनस की साइन है तो भी हम बस same to same वेसे ही करेंगे यहाँ पे 35 बड़ा डिजित है तो उसको हम मुपर लिखेंगे पेले फिर नीचे 21 लिखेंगे और उसको माइनस करेंगे तो हमारा यह answer आ जाएगा 5 में से 1 cut करेंगे तो 4 & 2 3 में से 2 cut करेंगे तो 1 यहाँ पे में सोरी इसको हम प्लस करेंगे माइनस है तो प्लस करेंगे दोनो को तो यह आएगा तो इस दोनो को हम प्लस करेंगे 5 प्लस 1 तो 6 & 3 प्लस 2 तो के 5 तो यहाँ पे में 56 करूंगी उसमें से 21 cut करूंगी तो क्या यह answer आएगा हमारा देखो यहाँ पे माइनस प्लस की sign है तो हमें माइनस करना है और माइनस की sign हो तो हमें plus करना है तो देखो यहाँ पे 6 में से 1 cut करेंगे तो 5 5 में से 2 cut करेंगे तो 3 सेम यहाँ पे है 36 is equal to यह हमें ढूनना है plus 9 तो 36 में से हम 9 cut करेंगे तो क्या answer आएगा तो कि यहाँ पे 16 हो जाएगा और यहाँ पे 2 हो जाएगा तो 16 में से 9 यानिकी 5 and 2 यानिकी 25 25 प्लस 9 तो क्या answer आगया 36 सेम बेसे ही देखो यहाँ पे 40 है और यहाँ पे उसका answer सेवन टी 6 दे गया तो यह में यह ढूनना है तो यह बड़े डिवजिट है वह पेले आएगा फिर यह 40 उसका माइनस यहांके प्लस की साय ने तो यहांके माइनस हो जाएगा तो 6 में से 0 cut होगा तो 6 7 में से 4 cut होगा तो कितना बचेगा 3 यानिकी 36 इन दोनों को हम answer मिलाएं तो कि 6 0 प्लस 6 6 4 प्लस 3 7 तो कि 7 हमारा answer सही है फिर नेक्स्ट है 98 यहां पर answer दिया गया लेकिन हमें यह ढूनना है तो 98 जो बड़े डिजिट है वह उपर आएगी फिर है 50 उसको यहां पर प्लस है तो हम यह cut करेंगे माइनस तो कि 8 9 में से 5 cut होगा तो 40 यह तो मैं यहां यहां पर 48 लिकूंगी तो हम इन दोनों को प्लस करके दिखेंगे तो कि यहां पर 0 प्लस 8 8 5 5 प्लस 4 तो कि 9 यह answer हमारा correct है फिर नेक्स्ट है सेवन्टी 57 और यहां पर इस इक्वाल टू 20 आंसर दिया गया है 20 है तो कितना कट करेंगे तो यहां पर 20 आएगा तो देखो यहां पर 57 है उसमें 20 कट करेंगे तो यहां पर 7 में से 0 कट होगा तो 7 5 में से 2 कट होगा तो 37 तो यहां पर उसका answer आगया है 37 देखो जान में से 7 कट होगा तो 0 5 में से 3 कट होगा तो 2 तो answer सही आगया हमारा यह correct है तो इस तरह से आपको अपने नोटबुक में यह करना है नेक्स पेज है एडिंग मेड इजी यानि कि जो हमें एडिंग है वो इजी केसे बनाना है वो हमें यहां पे करना है तो अनिशा ब्राउट एपल फोर थर्टी सेवन रूपीज यानिशा है वो एपल करीती है थर्टी सेवन रूपीज में एंड राजा बाउट्स बनानाज फोर ट्वेंटी वन रूपीज तो कि राजा बनानाज खरीता है ट्वेंटी वन रूपीज में तो यह जो वोमें से यह फ्रूट्स सेलिंग कर रही है और वो बोलती है कि 37 is 30 and 7 तो वो उसकी प्राइज क्या लगाती है 37 की 30 and 7 और 21 की प्राइज क्या लगाती है वो 21 is 20 and 1 यानि की 20 and 1 So 37 and 21 make 58 तो वो दोनों को एक जटके से आंसर ये उमन दे देती है तो जो देखो ये आनिशा है और ये राजा है आनिशा सोच चे कि The first two I can do कि वो पहला जब बोली वो मुझे समझ में आ गया ये दोनों जब वो आंसर उसने दिया इस मूमन ने तो बोलती है कि ये तो समझ में आ गया लेकिन ये राजा क्या कहता है कि How did she added 37 and 21 so fast तो उसने ये 37 and 21 का आंसर इतनी जल्दी कैसे दिये दिया ये ये बोलता है राजा तो next देखो यहाँ पर Let's us also try look at this तो हम यहाँ पर एक सम दिया गया है उसको हम ट्राइ करते है तो कि 26 प्लस 43 तो 26 है उसमें देखो पहले उसको 20 में 26 को अलग किया गया है 20 प्लस 6 और 43 को अलग किया गया है 40 प्लस 3 और देखो यह 00 है यह दोनों यहाँ पर ले लिया है और यह दोनों को इस बाजु ले लिया है जो 00 वाला है वो पहले लिया 20 प्लस 40 and 6 प्लस 3 यह वन डिजीट है तो वो इस तरफ ले लिया फिर इन दोनों को प्लस किया है तो कि 66 प्लस 3 को प्लस किया तो 9 इन दोनों को प्लस करके उसका आंसर आ गया है 69 ता आंसर इस 69 तो जो यह अनिशा है वी ब्रेक 26 इन्टू 20 प्लस 6 एंड 43 इन्टू 40 प्लस 3 कि उसने क्या कहा अनिशा ने कि 26 को ब्रेक किया यानि कि तोड़ा तो 20 प्लस 6 हो गया और 43 को ब्रेक किया तो 40 प्लस 3 हो गया देन इट्स इजी वी एड़ 40 प्लस 20 प्लस 40 एंड 3 प्लस 6 यानि कि यह राजा है उसने क्या तो ओ सो इजी हो गया उसने 20 प्लस 40 कर दिया और 6 प्लस 3 कर दिया तो आंसर आ गया 69 तो आपको यहां तक अपने हॉमबॉक पे टेक्स बुक में यह लिखना है और यह ट्राइब भी करना है और रीड करना है कर दो कर दो कि यह सक्तिय है और मैं जो यह लिए है और रीजू और टु視